Hello friends, Indian Desi food में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बैंगन का भुजिया, बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो बैंगन को धो के बैंगन लिए हैं यहाँ पे हम अढ़ाई सौ ग्राम, धो के अच्छे से पतला पतला कट कर लिए हैं। बैंगन का आधा प्याज रखे हैं, लहसुन भी रखे हैं थोड़ा ज़्यादा मात्रा में। चूल्हे पे रखे हैं पैन, पैन में डाले हैं तीन टेबल स्पून तेल सरसों का, उसमें तीन से चार सूखी लाल मिर्च डाल के उसको पकाएंगे। अब प्याज लहसुन सब साथ में डाल के कुछ सेकेंड के लिए हम भूनेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। अब बैंगन ऊपर से डाल के हम ढक देंगे, अभी चलाएंगे नहीं, कुछ देर के बाद हम लो फ्लेम पे अभी रहने दें, इसको चलाएंगे। तो बीच बीच में हम चलाते रहेंगे, फिर से इसको ढक देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी और स्वाद के अनुसार नमक। मसाला हम नहीं डालेंगे, बिन मसाले के हम बनाएंगे। हल्दी नमक डाल के अच्छे से मिला के फिर से इसको ढक दें। तो दो से तीन बार इस तरह से हम ढक ढक के इसको पकाएंगे। तो फिर से एक बार हम ढक देंगे, अभी फ्लेम को लो रखें। तो अभी बैंगन अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुआ है, तो फिर से एक बार हम इसको ढक देते हैं। तो बैंगन सॉफ्ट हो गया है। अब हम ढक्कन से ढकेंगे नहीं, इसी तरह से हाई फ्लेम पर इसको चलाते हुए भूनेंगे, जिससे बैंगन थोड़ी कुरकुरी हो जाए। तो अच्छे से बैंगन पक गया है। अब हाई फ्लेम पे इसको हम एक से दो मिनट इसी तरह से भूनेंगे। तो बैंगन का भुजिया बन के रेडी है। मैं एक, इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। आप इसे गर्मा गर्म रोटी चावल किसी के भी साथ खाएं, सबके साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। जिसको बैंगन खाना पसंद नहीं है वो भी अगर इस तरह से बनाएंगे तो उनको भी अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।